बार फिर kashi vishwanath मंदिर के महंत कुलपति तिवारी ने एक बड़ा दावा कर दिया, जिसका जिक्र चित्रा भी करी थी। इस बार उन्होंने कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद के पूर्वी हिस्से में नीचे का हिस्सा जिस तहखाने का कहा जा रहा है वो दरअसल ऐश्वर्य मंडप है और उस ऐश्वर्य मंडप में खजाना भरा पड़ा है। महंत ने उस तहखाने की जांच की मांग कर दी है कि उस तहखाने की जांच होनी चाहिए। और आपको बता दें, हिंदू पक्ष लगातार ये दावा कर रहा है कि सर्वे और गहन होना चाहिए और सर्वे होना चाहिए, क्योंकि वहां पर बहुत सारे ऐसे सबूत हैं जो ये दिखाते हैं कि वहां पर मंदिर था। साथ ही साथ वहां कई और सबूत के तौर पर चीजें मिल सकती हैं अगर सर्वे और हुआ तो। आपको बता दें, फिलहाल विश्वनाथ मंदिर के महंत कुलपति तिवारी ने एक बड़ा दावा कर दिया। उन्होंने कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद के पूर्वी हिस्से में नीचे का जो हिस्सा है जिसे तहखाना कहा जा रहा है वो दरअसल ऐश्वर्य मंडप है और उस ऐश्वर्य मंडप में खजाना भरा पड़ा है। महंत ने उस तहखाने की जांच की मांग कर दी है।
आपने ये तो आरोप लगा दिए कि एक और शिवलिंग है, एक तो बाबा मिल गए, एक और शिवलिंग है। अब आप कह रहे हैं कि आप हमको बताने जा रहे हैं निर्णय सिंधु के हिसाब से ये तमाम प्राचीन धर्म ग्रंथ हिंदू धर्म के लेकर रखे हुए हैं।
सामवेद, सभी यजुर्वेद और अथर्ववेद, शिव पुराण के जितने भी खंड है वो स्कंद पुराण, निर्णय सिंधु में स्पष्ट लिखा हुआ है विश्वनाथ मंदिर के बारे में कि kashi vishwanath मंदिर कहाँ है, उसमें किस तरह की लिंग है। क्योंकि अभी थोड़ा बढ़ने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, क्योंकि वकील साहब कई जो है कागज इधर से उधर कर दिए हैं। तो ये मैं प्रमाणित करता हूँ, बाबा विश्वनाथ का महंत हूँ, ईश्वर की शपथ, बाबा विश्वनाथ वगैरह वहाँ मंदिर है, वहाँ पे शिवलिंग है, एक शिवलिंग नहीं कई शिवलिंग है। वहाँ चार मंडप है जिसको तहखाना करते हैं। एक, एक तरफ तो ऐश्वर्य मंडप है पूरब में,
मस्जिद के पूरब में ऐश्वर्य मंडप है।
अरे जी वहाँ पे अपार धन दौलत है। उसके नीचे हमारा जो हमारे मंदिर पूर्वजों का है सब वो लिखा पड़ा है, कैसे कैसे इतिहास लिखा है। और फिर बिना भी शिवलिंग की स्थापना बिना प्रचुर धन के नहीं किया जा सकता। जो वर्तमान विश्व है उसके अंदर बहुत से धन, अपार धन दौलत है। उसी तरह से प्राचीन काल में ये रुपए पैसे डॉलर नहीं चलते थे, सोने चांदी ये सब के आभूषण चलते। जब वहाँ पार्वती का जो है कोष कहाँ रहेगा, माँ पार्वती तो उनका कोष कहाँ रहेगा भगवान।
ठीक है, एक बार फिर से मैं आपसे जरा समझना चाहूंगी, क्योंकि एक के बाद एक जो दावे आप कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मस्जिद का जो पूरब का हिस्सा है उसके नीचे मंडप है और उस मंडप में खजाना है जिसको वो लोग तहखाना कहते हैं। तो अब कैसे वो जांच होगी जिससे सामने आएंगी चीजें?
ऐसा मेरे पूर्वज बताया, मैं एक सीढ़ी गई है अंदर, जो खोदा जो होगा नीचे जो है सब परत हटाई जाएगी, मलबे घोड़ा, एक सीढ़ी गई, उस सीढ़ी के नीचे जो है वो है, वो गड़ा हुआ नहीं है, वो दिखता हुआ है, इसमें धन दौलत है। अब उसके लिए न्यायालय से मांग किया जाएगा, सबको अवगत कराया जाएगा, विद्वानों की सलाह लेके सब कुछ सिद्ध किया जाएगा समय आने पर।